गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, इग्नू की तरफ से रिजल्ट की अपडेट एक बार फिर से आ गई हो और आप सभी के रिजल्ट को एक बार फिर से अपडेट कर दिया गया। जैसे आप सबको पता होगा कि आज 2 अगस्त की डेट है और आज 2 अगस्त को एक बार फिर से आप सभी के रिजल्ट को अपडेट कर दिया। जैसा आप सब लोग यहाँ पर देख रहे होंगे, स्टेटस आपको यहाँ पर अगस्त दो 2023 तक आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा और आप सभी जाकर के अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। एक चीज़ मैं बता दूं, आज सभी का जो इन्वायरमेंटल स्टडी का पेपर है, जो फर्स्ट ईयर में पेपर होता है, उसका रिजल्ट सभी बच्चों का डिक्लेयर कर दिया गया। खास तौर से B E V A E one one eight one का जो पेपर होता है इन्वायरमेंटल स्टडी का, सभी टोटल जितने स्टूडेंटों ने इस सब्जेक्ट अगर आपने पेपर दे रखा फर्स्ट ईयर में, अगर आपकी बैक रही होगी या आपने नॉर्मल पेपर दिया होगा, तो आप सभी का रिजल्ट इसका आ चुका है। और इसमें बहुत सारे बच्चों की बैक लगी हुई है, बहुत ही कम मार्क्स आए हैं। मैंने कई सारे बच्चों का रिजल्ट चेक कर रखा और रिजल्ट के तौर पर मैं आपको दिखाऊंगा भी आगे चल करके कि रिजल्ट किस हिसाब से आया। किसी का सात नंबर, किसी का बारह नंबर, किसी का चार नंबर, किसी का दो नंबर, किसी की कोई कोई बच्चे इसमें पास हुए हैं। ज़्यादातर बच्चे खास तौर से इस पेपर में फेल हो गए। आप सभी जाकर के अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। आपका पेपर कैसे, आपका आपने जो पेपर दिया था आपका रिजल्ट कैसे आया मुझे ज़रूर बताइएगा। और आज भी बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट अपडेट किया गया है। मैंने भी बहुत सारे एग्जाम रिजल्ट चेक किए हैं, वो प्रूफ के तौर पर मैं आप सबको सारे रिजल्ट दिखाऊंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा, वहां जाकर के आप अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर आने के बाद आपको सीधा यहाँ पर आपको अपना इनरोल नंबर लिखना पड़ेगा और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। वैसे आपका अगर आपका रिजल्ट आएगा तो आपको रिजल्ट जरूर शो करेगा। प्रूफ के तौर पर मैं दिखा देता हूं कैसे रिजल्ट आया। खास तौर से इन्वायरमेंटल स्टडी का आज पेपर डिक्लेयर किया गया और बहुत ही गंदा रिजल्ट है, बहुत ही बकवास रिजल्ट कह सकता हूं। बहुत सारे बच्चों को इसमें खास तौर से फेल कर, क्योंकि दिक्कत इसमें होती ना कि इसमें मशीन चेक करती है, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहते हैं, ए बी सी डी में से आपको एक निशान लगाना रहता है, तो इसमें बहुत सारे बच्चों की लंबी बैक आती है और हमेशा आती है, हर बार आती है। इस बार भी बहुत सारे बच्चे फेल हुए। चलिए मैं आपको प्रूफ के तौर पर रिजल्ट दिखा देता हूँ। देखिएगा आपको यहाँ पर एक रिजल्ट शो कर रहा होगा, बीकॉम जी के स्टूडेंट हैं और इनका रिजल्ट आप देख सकते हैं आज ही डिक्लेयर किया गया है, दो अगस्त 2023 आज ही इनका रिजल्ट है। और इनका सब्जेक्ट का जो रिजल्ट कौन है, B C O C one thirty eight hundred में से 54 मार्क्स आए हैं, यानी इसमें इनको पास कर दिया गया। और रिजल्ट कब आया इनका, आज ही के दिन इनका डिक्लेयर कर दिया गया, इसमें पास हो गए हैं। यहाँ पर देखिएगा बीएजी के स्टूडेंट हैं, यहाँ पर देखिए इनका रिजल्ट कैसे आया। देखिए इन्वायरमेंटल स्टडी का पेपर आज ही डिक्लेयर किया गया। सभी बच्चों का जिसने भी पेपर दिया होगा B A B E V A E one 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 eight one में आप देख सकते हैं 50 में से 12 नंबर हैं, क्योंकि इसमें 18 नंबर पासिंग मार्क है, यानी पास होने के लिए कितना चाहिए आपको, कम से कम 18 नंबर चाहिए। 18 नंबर वाला ही इसमें आप पास होंगे। तो जिस भी स्टूडेंट का 18 से कम नंबर है, फेल है, आप देख सकते हैं इनको भी फेल कर दिया गया, इनकी भी बैक लगी हुई है।
इनका भी आज ही रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, आप देख सकते हैं B E V A E one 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 eight one में से आप देखते हैं पचास में से इनका सात नंबर दिया गया, सात नंबर है भाई, देख सकते हैं कितना खराब रिजल्ट है। बहुत सारे बच्चों का किसी किसी का तो दो तीन नंबर आया, किसी का चार नंबर, किसी का दस नंबर, किसी का पंद्रह नंबर आया है। तो आप देख सकते हैं इनका सात नंबर आया, इनकी भी बैक लगी, इनको भी फेल। देखो इस पेपर में अगर किसी बच्चे की बैक लगती है, अगर कोई बच्चा फेल होता है तो आपको इसमें रिवैल्यूएशन आप अप्लाई नहीं कर सकते, आप इसमें रीचेकिंग नहीं करवा सकते हैं, आपको डायरेक्ट इसमें आपको पेपर ही देना पड़ेगा, इसमें यही है। और इसमें अट्ठारह नंबर आपके कम से कम आने चाहिए, अट्ठारह नंबर से अगर आपका कम नंबर है तो आपको फेल है और आपको दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा। और आप सभी लोग इसका पेपर दिसंबर में जरूर दे सकते हैं, ठीक है। और रिजल्ट मैं आप सबको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिएगा B E V A E one one eight one में से देखिएगा आज ही रिजल्ट इनका डिक्लेयर कर दिया गया है। देखिए इनका बीस नंबर है, पचास में से ट्वेंटी मार्क्स आए, यानी इनको पास कर दिया गया है। तो कितना नंबर चाहिए आप सबको पास होने के लिए? कम से कम अट्ठारह नंबर चाहिए, तो इनको पास कर दिया गया है, ठीक है। तो इनका तो क्लियर हो चुका है। रिजल्ट देखिएगा यहाँ पर बीएजी के स्टूडेंट है और आज इनका एक रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। आप देख सकते हैं B H I E one forty four में से, यानी हिस्ट्री का पेपर था यहाँ पर, आप दो अगस्त आज ही के दिन इनका रिजल्ट डिक्लेयर किया। हंड्रेड में से इनके पचास नंबर आए हैं और इनको पास कर दिया। और अभी तक आप देखिएगा इनका कई सारे रिजल्ट आ गए हैं। आप देखिएगा एक दो तीन चार पाँच छः, यानी टोटल छः सब्जेक्ट का इनका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और सभी पेपर में इनको पास कर दिया गया है, यानी हर एग्जाम में इनको पास कर दिया। मोस्टली सभी पेपर में इनके पास हैं और अच्छे मार्क्स मैं कह सकता हूँ ठीक ठाक इनका मार्क्स है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इन्होंने शायद मेरे पास मेल भी कर रखी थी और इन्होंने मेरे पास अपना इनरोलमेंट नंबर भेज रखा था, किस लिए भेजा तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं इनका रिजल्ट आपको शो करके ज़रूर मैं दिखाता हूँ कि आज भी इनका एक रिजल्ट आया और पचास नंबर आए। हिस्ट्री का पेपर रहता है, काफ़ी लगभग बीस चैप्टर इस सब्जेक्ट को मैंने पढ़ा भी रखा था और काफ़ी अच्छा मार्क्स है। चलो इनका पेपर क्लियर हो गया है। रिजल्ट की अपडेट देखिएगा, यहाँ पर ये बीएजी के स्टूडेंट हैं और आज इनका एक पेपर डिक्लेयर कर दिया है। शायद शुरू ये लास्ट में पेपर था, जुलाई में इनका एग्जाम हुआ है। आप देख सकते हैं B H D G one seventy three hundred में से फिफ्टी फाइव मार्क्स आए, यानी पचपन नंबर आए हैं और इनको भी पास कर दिया गया है। तो आप काफ़ी ठीक ठाक मार्क्स हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पच नंबर, पचास नंबर, पचपन नंबर, साठ नंबर, अगर आपके मार्क्स पचास से साठ के बीच में आ रहे हैं तो इसका मतलब ठीक ठाक पेपर आपने दे रखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो इनको भी पास कर दिया गया, देख सकते हैं। तो मोस्टली सिर्फ इन्वायरमेंटल स्टडी का जो पेपर है उसी में ज़्यादातर बच्चे फेल हुए हैं मोस्टली, और जितने सब्जेक्ट का रिजल्ट आज डिक्लेयर कर दिया दो अगस्त का, तो आप सभी लोग भी रिजल्ट चेक करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका रिजल्ट आया तो आपके मार्क्स कैसे आए खास तौर से, ठीक है। तो इनको भी इसमें पास कर दिया गया है।
एक रिजल्ट आप सभी को और दिखा था, यहाँ पर देखिएगा ये बीजी की स्टूडेंट हैं, बीएजी के स्टूडेंट हैं और आज इनका एक रिजल्ट डिक्लेयर कर दिएगा। आप देख सकते हैं B H D E one forty three में से आप यहाँ हंड्रेड में से इनके 44 मार्क्स आए हैं। हिंदी की बुक है प्रेमचंद की, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इनका रिजल्ट आज डिक्लेयर कर दिया गया है और इनके 44 मार्क्स आए हैं, क्योंकि 35 मार्क्स पासिंग होता है बीएजी में और इनको भी पास कर दिया गया, इनका भी पेपर क्लियर हो चुका है, भी पास हो गए हैं। रिजल्ट मैं आप सबको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिएगा बीएजी की स्टूडेंट हैं और वही पेपर मैं आपको दिखा रहा था। देखिए इनका भी देखो बहुत ही कम मार्क्स आया है, आप देख सकते हैं B E V A E one one eight one में से आप देख सकते हैं पचास में से बारह नंबर आए, तो इनकी भी बैक लगी हुई है। तो जिस जिस भी स्टूडेंट का इस पेपर में अट्ठारह से कम मार्क्स है, यानी कम अट्ठारह वाला पास है, और बाकी जिसका भी एक से लेकर के सत्रह तक है, यानी सत्रह नंबर फेल है, अट्ठारह नंबर पास है, ठीक है। तो जो भी बच्चे इसमें फेल हो गए हैं, डायरेक्ट आप सभी लोग दिसंबर में एग्जाम होगा तो आप एग्जाम अपना जरूर दे सकते हैं। एग्जाम फॉर्म आएगा सितंबर अक्टूबर में, तो आप उस एग्जाम फॉर्म को जरूर भर दीजिएगा और आपका पेपर हो जाएगा। इसमें रीचेकिंग नहीं लगती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, डरना मत, घबराना मत, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोबारा पेपर दे देना, दोबारा इस पास हो जाएगा, क्योंकि इस पेपर में बहुत सारे बच्चों की बैक आती है। तो कोई किसी बच्चे की अगर इसमें बैक लग गई है तो आपको निराश होने की जरूरत नहीं है, आप दोबारा पेपर दे दीजिएगा, आपका पेपर जरूर क्लियर हो जाएगा। तो आप टेंशन मत लीजिएगा जिसका भी है इसमें खास तौर से बैक लगी, क्योंकि मोस्टली ज़्यादा लोगों की बैक आती है इसमें पेपर में, क्योंकि मल्टीपल चॉइस में होता है और इसमें खास तौर से बच्चे आ, कई बार पढ़ाई नहीं करते या किसी कारण से पढ़ाई नहीं हो पाती, तो उसमें कई बार बैक आ जाती है। तो आप दोबारा पेपर दे दें, आपका पेपर जरूर पास हो, तो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो जिसका भी रिजल्ट आएगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और बाकी जिस भी स्टूडेंट का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है तो आप चिंता मत कीजिए, आपका रिजल्ट अक्टूबर अगस्त का महीना जो चल रहा है इसमें आपकी जरूर अपडेट आएगी, नहीं तो आपको अगस्त सितंबर में आपका रिजल्ट जरूर आ जाएगा। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जै, जैसा भी आप सबका रिजल्ट आया मुझे जरूर बताइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि जैसी ही अपडेट आएगी तो मैं आपके लिए वीडियो जरूर बना दूंगा। और खास तौर से जितने बीएजी के स्टूडेंट हैं उनके लिए तो हमारे चैनल पर क्लास ही चलती रहती है, तो आप सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।